हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नरेंद्र और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं YouTube channel account sure solution में। आज का अपना टॉपिक है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों आज के टॉपिक में मैं आपके लिए बताऊंगा तीन पॉइंट। तीन पॉइंट कौन कौन से हैं? तीन पॉइंट ऐसे पॉइंट हैं जो डिस्ट्रीब्यूटर लोगों को आवश्यकता पड़ती है, लेकिन डीलरों को, जो भी डीलर लोग हैं उनको मालूम नहीं रहता है कि इसका फंक्शन का कैसे इस्तेमाल करना है। फंक्शन क्या है कि जैसे आपके पास कोई भी एक कार्टून रहता है, मतलब एक पूरा कार्टून रहता है, उसके अंदर तीस पीस अगर निकलते हैं, कार्टून है इसमें कितने पीस है, इसमें होता है बीजी के अंदर बहुत से बिलों में आपने देखा होगा packing one into thirty, one into ten. तो इस तरीके से लोगों को पता चल जाता है कि आपका जो ये कार्टून है कितने पीस का कार्टून है। तो चढ़ाने में भी दिक्कत नहीं आती और सामने वाले को माल मिलाने में भी दिक्कत नहीं आती। तो इसका सॉल्यूशन आप कैसे कर सकते हो, और बिलिंग करते टाइम पे भी आप लोगों को पता चल जाए कि ये जो मैं पैकेट या कार्टून जो भी बना रहा हूँ इसके अंदर कितने पीस हैं, तो आप लोग पता कर सकते हो Busy Accounting Software के अंदर। इसमें मैंने तीन पॉइंट कवर किए हैं। आपको पहले तो वो कहाँ लिखना है और उसको डिफ़ॉल्ट जो फॉर्मेट है उसके अंदर आपको कैसे प्रिंट करना है, ये पूरा तरीका मैं आपके लिए बताऊंगा। तो वीडियो में आप एंड तक बने रहें और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों यहाँ पर मैं बात करने वाला हूँ, पहले तो मैं क्या करता हूँ आपके लिए ये बताता हूँ कि मैंने क्या लिख रखा है और उसका प्रिंट आउट किस तरीके से आ रहा है। तो यहाँ पे एक इनवॉइस मैं बनाता हूँ, ठीक है। मैंने एक आइटम लिया, क्या लिया मैंने, एक बोर्नविटा आइटम लिया, सपोज करो दस पीस लिए, ठीक है, पाँच सौ रुपये इसकी रेट डाल देता हूँ। अब जो मैं पॉइंट आपके लिए बता बताना चाह रहा हूँ, इसमें क्या है, स्टैंडर्ड वाला जो Bill Format है इसके अंदर ही मैंने इस तरीके से सेटअप किया है कि इसमें जो पैकिंग है ऑटोमेटिक इसमें लिखी हुई आ रही है। अब ये जो पैकिंग है एक इंटू पंद्रह, यानी ये जो बोर्नविटा पाँच सौ ग्राम का है, ये कितने पीस का पैकेट आता है, पैकेट यानी कार्टून कितने पीस का आता है, पंद्रह पीस का। तो आप लोग इस तरीके से पता लगा सकते हो। अब इसके लिए आपको क्या करना है, ये डिफ़ॉल्ट वाला फॉर्मेट है, ये मैंने डिजाइन नहीं किया है, ये डिफ़ॉल्ट फॉर्मेट है। इसके अंदर लिखा हुआ आ रहा है कि आपका जो ये कार्टून है, तो दोस्तों ये जो डिफ़ॉल्ट जो फॉर्मेट है इसमें लिखा हुआ रहा है पैकिंग एक इंटू पंद्रह, यानी ये जो कार्टून आएगा ये पंद्रह पीस का कार्टून है, ठीक है। ये आप इस तरीके से भी प्रिंट कर सकते हो। इसके अलावा आप जो सेल का बिल जो बनाते हो, अभी मैंने यहाँ पे आपने देखा नहीं है। अब एक चीज़ तो ये है कि आप लोग कैसे प्रिंट कर सकते हो इनवॉइस के अंदर पैकिंग को।
इससे आपको सुविधा रहेगी, प्लस जो आपसे माल परचेज कर रहा है उसको भी सुविधा रहेगी। इस, इसलिए सुविधा रहेगी क्योंकि जैसे वो इनवॉइस को चढ़ाएगा, आपने दस कार्टून तो लिख के भेज दिया, लेकिन वो बार बार अपने मालिक से फ़ोन लगा के पूछता है कि सर इस बिल का एक बार आप पूछो कि कितने पीस की पेटी है, या उनको फिजिकली चेक करना पड़ेगा। तो ये फिजिकल चेक करवाने की आपको कोई आवश्यकता नहीं है। आप बीजी से ही इस तरीके का बिल बना के दो तो ताकि सामने वाले को पता चल जाए कि ये जो कार्टून है कितने पीस का कार्टून है। मैंने क्या किया, यहाँ पे जैसे मैं बोर्नवीटा सेलेक्ट करता हूँ तो मेरे सामने, मैं बिलिंग करते टाइम पे मेरे सामने आ रहा है कि जो एक किलो का जो है वो एक इंटू बारह यानी बारह पीस का कार्टून है। अब बहुत से लोग क्या करते हैं, आइटम के साथ ही जोड़ देते हैं, जबकि आइटम का जो नाम है उसका ग्राम है या फिर उसमें जो भी एक तरीके से उसका आइटम का नाम है वो आइटम का नाम पूरा लिखते हैं। इसके बाद पैकिंग वैकिंग सब कुछ उसमें M R P M R P सब कुछ इसमें डाल देते हैं, जबकि ऐसा नहीं करना है। एम आर पी डालने से क्या है, बार बार आप नए नए एम आर पी के आइटम बनाते रहोगे, लेकिन आपने एक आइटम बनाने एम आर पी का बिजनेस फीचर्स दे रखा है उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे हर बार अलग अलग एम आर पी का आपके पास माल आता है तो एम आर पी वाला फीचर्स अनेबल करें। उसके बाद आप वर्किंग करोगे, दूसरे एम आर पी का आपने माल परचेज किया है तो सेल करते टाइम पे डबल एम आर पी का माल आपको दिखने लगेगा। उसमें से जो इसी भी एम आर पी का माल आप बेचना चाहते हो वहाँ से आपको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आपने देखा कि ये जैसे पाँच सौ ग्राम की जो पैकिंग है एक इंटू पंद्रह, अब इस तरीके से भी आप कैसे दिखा सकते हो, ये भी एक पॉइंट है। इसके अलावा ये मैंने लिखा कहाँ पर है, ये भी एक पॉइंट है। तो ये तीनों चारों चीज़ें मैं बिल्कुल प्रैक्टिकल करके आपके लिए बताऊंगा, इससे आपको तकलीफ नहीं आएगी। तो मैं क्या करता हूँ, ये मैंने कहाँ लिख रखा है, जो मैंने लिख रखा है उसके बारे में भी आप लोगों के लिए मैं बता देता हूँ। अब पहले तो आपको क्या करना है, जैसे आपके आपके लिए जो मैं चीज़ें बता रहा हूँ, अगर आपने अनेबल कर रखी है, आप यूज कर रहे हो तो ठीक है। अगर आप इस तरीके से चाहते हो, इन चीज़ों का इस्तेमाल नहीं कर रखा है तो आप कैसे कर सकते हैं। तो देखो, फर्स्ट में आपको क्या करना है कि कॉन्फ़िगरेशंस पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे मास्टर कॉन्फ़िगरेशंस पे आपको क्लिक करना है। आइटम पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे मैंने क्या किया, वन प्रेस किया। वन प्रेस करने के बाद यहाँ पे लिख दिया इसका ऑप्शनल फील्ड वन के अंदर मैंने पैकिंग लिखा, टैक्स लिखा और यहाँ से मैंने सेव कर दिया। यानी एक एक स्टेप बाय स्टेप मैं आपके लिए बताऊंगा तो जल्दी आपको समझ में आएगा। मैंने क्या किया, अब मैं क्या करता हूँ, जैसे नया आइटम बनाता हूँ, सपोज करो मैं एक नया आइटम बनाता हूँ। आइटम का नाम लिखा जी मैंने, इसमें आइटम का नाम मैं कुछ भी लिख देता हूँ। मैंने लिखा शांति आंवला दो सौ एम एल, ठीक है। अब यहाँ पे जनरल ग्रुप मैंने सेलेक्ट किया। देखो यहाँ से मेरे से पूछा जा रहा है ये पैकिंग कितने की है। अब मैंने लिखा जी यहाँ पे एक इंटू बत्तीस, यानी बत्तीस पीस। हो सकता है आपके केस में कितनी भी रहे, लेकिन मैंने लिखा है यहाँ पे बत्तीस पीस का कार्टून है, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे फर्स्ट में पीस लिख दिया और यहाँ पे सी बी लिख दिया। सी बी के अंदर कितने हैं, बत्तीस, और यहाँ पीस बराबर कार्टून, ठीक है। यहाँ पे अट्ठारह परसेंट सेलेक्ट किया, अट्ठारह परसेंट सेलेक्ट किया, एच एस एन नंबर मैंने डाला, यहाँ से मैंने कर दिया सेव। सेव करने के बाद अब इस आइटम को जैसे मैं बिल बनाता हूँ, किस आइटम को, सपोज करो कि ये जो आइटम मैंने लिया है शांति आंवला दो सौ एम एल का। अब जैसे मैं बिल बनाने जा रहा हूँ तो मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है ये कितने पीस का कार्टून है, एक इंटू बत्तीस। मैंने जो लिखा है, जो यहाँ पे प्रिंट आउट में तो आएगा ही सही, ये प्रिंट आउट में भी एक बार मैं करके दिखा देता हूँ आपके लिए, ठीक है। यहाँ से मैंने सेव किया। सेव करने के बाद स्टैंडर्ड वाला जो फॉर्मेट है इस पर भी मैं आपके लिए दिखा देता हूँ। इसमें जो मैंने एक इंटू बत्तीस लिखा था, एक इंटू बत्तीस यहाँ पे लिखा हुआ आ गया। तो मैंने कहाँ पर लिखा, पहले मैंने क्या किया, ऑप्शनल फील्ड चालू किया। ऑप्शनल फील्ड चालू कहाँ से करना है आपको, कॉन्फ़िगरेशंस पे क्लिक करना है, मास्टर पे क्लिक करना है, मास्टर कॉन्फ़िगरेशंस पे आइटम पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे पैकिंग लिख दिया। और दूसरी सेटिंग मैंने क्या करी, मुझे इसको दिखाने के लिए, मतलब सेल बिल बनाते टाइम पे मैं देखना चाहता हूँ, तो ऑप्शनल फील्ड वन का यहाँ पे आप क्या करोगे, जनरली बहुत से लोग यहाँ पे वन रहता है और वन में ग्रुप रहता है। तो आप लोग क्या कर सकते हैं कि यहाँ पे तीन किया, इसके बाद आपके हिसाब से चेंज कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे फर्स्ट में ग्रुप ले रखा है, सेकंड में करंट स्टॉक ले रखा है और थर्ड में ऑप्शनल फील्ड वन ले रखा है। यहाँ से चाहो तो आप चेक भी कर सकते हो। यहाँ पे डिस्क्रिप्शन भी लिखा हुआ है, टैक्स की कैटेगरी भी है, एच एस एन भी है, परचेज रेट भी है। जो भी आप देखना चाहते हैं सेल बिल बनाते टाइम पे, जो भी चीज़ें आप देखना चाहते हैं इनमें से, इन फील्ड में से आप देख सकते हैं। तो क्या होगा कि आप लोग बिल बनाते टाइम पे आपको पता चल जाएगा ये कितने पीस का कार्टून है। तो यहाँ पे मैंने ऑप्शनल फील्ड वन सेलेक्ट किया और पंद्रह किया और यहाँ से मैंने सेव किया। तो आप लोगों को ये पता चल गया कि ऑप्शनल फील्ड कहाँ से चालू करना है, उसको सेल बिल बनाते टाइम पे आपको कैसे देखना है। इसके अलावा अब आता है प्रिंटिंग का पार्ट कि प्रिंटिंग में आपको क्या करना है। देखो दोस्तों, मैंने क्या किया है, आपका जो स्टैंडर्ड वाला जो फॉर्मेट आता है, आपको स्टैंडर्ड वाला फॉर्मेट कैसे चेंज करना है वो तरीका मैं आपके लिए बता देता हूँ। आप लोग क्या करोगे, कॉन्फ़िगरेशन पे आपको क्लिक करना है, इनवॉइस डॉक्यूमेंट प्रिंटिंग पे आपको क्लिक करना है, स्टैंडर्ड पे आपको क्लिक करना है, सेल्स इनवॉइस पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद सेल कॉन्फ़िगर्ड वाला जो ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद मैंने क्या किया, आइटम का ऑप्शनल फील्ड वन के अंदर टेन किया और यहाँ से एडजस्ट करके इसका जो है टोटल एक सौ छत्तीस टोटल विड्थ है तो मैंने एक सौ छत्तीस कर दिया, यहाँ से मैंने सेव किया। बस मैंने यही कॉन्फ़िगरेशन किया है और कुछ नहीं किया। मतलब अगर मैं इसको हटा देता हूँ तो ये पैकिंग नहीं दिखेगी, तो मैंने यहाँ पे दस से ऐड किया और यहाँ पे लिख दिया पैकिंग, ठीक है। इसके बाद मैंने क्या किया, इसको सेव कर दिया। अब मैं अगर प्रिंट आउट देखता हूँ, यानी अगर मैं प्रीव्यू देखता हूँ तो इस पे मैंने जो बिल बनाया है किस तरीके से दिखेगा, जो कि अभी मैंने आपके लिए बताया। तो दोस्तों आप देख पा रहे हो कि ये जो शांति आंवला जो प्रोडक्ट है एक इंटू बत्तीस बत्तीस की ये पैकिंग है। इस तरीके से आप लोग प्रिंट कर सकते हो और आपसे जो भी माल परचेज करते हैं उनको इनवॉइस चढ़ाने में तकलीफ नहीं आएगी और उनको ये पता चल जाएगा कि इस जो आपका कार्टून है उसके अंदर कितने पीस की पैकिंग है। तो ये काफ़ी कन्फ्यूजन रहता है और इस तीन चीज़ों का मैंने आंसर आप लोगों के लिए बताया है। और धीरे धीरे जितने भी बीजी के जो भी यूज आने वाली चीज़ें हैं उनके बारे में सभी के बारे में मैं वीडियो बनाऊंगा। काफ़ी वीडियो मैंने बना रखी है, तीन सौ पचास वीडियो अभी तक मैं Busy Accounting Software की बना चुका हूं। और जो अपना जो चैनल है Account Sure Solution उस पर मैंने अपलोड कर रखा है। चैनल पे नए हो तो आप देख लिया करो ताकि आपको पता चल जाए कि बीजी में इस तरह का काम भी हम कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आपको Busy Accounting Software में किसी भी तरह का इनवॉइस का डिज़ाइन का अगर आप काम कराना चाहते हैं तो आप मुझे कॉल कर सकते हो। जो भी साइज आप चाहते हो, चाहे ए फोर की हो, चाहे हाफ पेज की हो, चाहे आपका थ्री इंच वाला हो या एस्टिमेट Bill Format हो। आप अगर Busy Accounting Software से व्हाट्सअप मैसेज भेजना चाहते हैं तो भी आप मुझे कॉल कर सकते हैं। मेरा जो कॉन्टैक्ट नंबर है eight triple zero nine two double nine two eight. तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। Thank you.